प्यारे बच्चों, जय हिंद। बिना समय गंवाए स्टार्ट करते हैं general knowledge और science की क्लास। तो question ये रहा आपके सामने, मानवाधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो मानव का मानवाधिकार दिवस जो है 10 दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। इस दिन 1948 में संयुक्त राष्ट्र के 56 सदस्यों ने universal declaration of human rights अपनाया था और उसी वजह से 10 दिसंबर अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन कौन सा हो गया? ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर हुआ। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। विदिशा किस नदी के तट पर स्थित है? तो विदिशा बेतवा नदी के तट पर स्थित है, यानी इसका ऑप्शन फोर जो है करेक्ट आंसर होगा। तो विदिशा मध्य प्रदेश का एक शहर है जो बेतवा नदी से 20 किलोमीटर पूर्व में स्थित है। कहाँ पे है? बेतवा नदी पर स्थित है, बेतवा नदी से 20 किलोमीटर पूर्व में स्थित है। तो इसका ऑप्शन फोर जो है करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। सो इतिहास के अनुसार इसमें ग्वालियर की स्थापना किसने की थी? तो इतिहास के अनुसार ग्वालियर की स्थापना सूरज सेन ने की थी, ठीक है। ग्वालियर के इतिहास से इतिहास का जो पता है वो आठ, आठवीं सदी आठवीं शताब्दी में लगाया गया था। तो सूरज सेन जो एक सरदार थे, मतलब चीफटेन थे, तो जो उनको एक घातक बीमारी थी, तो वो एक घातक बीमारी से पीड़ित थे और उस, उसे जो है एक साधु जो कि ग्वा, ग्वालीपा नाम था उनका, साधु का, ग्वालीपा नाम के साधु ने उनको ठीक किया था। तो सूरज सेन ने ग्वालीपा के लिए आभार व्यक्त करते हुए इस शहर की स्थापना की थी। तो इस तरह से इस शहर का नाम ग्वालियर पड़ा, ठीक है। तो इसका ऑप्शन फोर जो है करेक्ट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। जी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की जीवनी मोदी एक तारे का अतुल्य उदय के लेखक, ठीक है। तो मोदी एक तारे का अतुल्य उदय के जो लेखक हैं वो हैं तरुण विजय। तरुण विजय यानी ऑप्शन टू जो है इसका करेक्ट आंसर है। तो ऑप्शन टू यानी तरुण तरुण विजय। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। Hindustan aeronautics limited H A L, H A L का मुख्यालय कहाँ है? तो एच ए एल का मुख्यालय बेंगलुरु में है, ठीक है, बेंगलुरु में है। और हाल ही में सरकार ने एच ए एल से तेरासी तेजस लड़ाकू विमानों का सौदा किया है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन टू जो है करेक्ट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। सो नेक्स्ट question क्या है? भारत में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो भारत में कुल सात केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है। नेक्स्ट question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट question ये रहा आपके सामने, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना सन 1935 में हुई थी, यानी ऑप्शन फोर जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। केंद्र सरकार के वित्त मंत्रालय के मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? तो केंद्र सरकार के वित्त मंत्रालय के मुख्य आर्थिक सलाहकार जो है वो संजीव सान्याल हैं। तो संजीव सान्याल यानी ऑप्शन टू जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। सो नेक्स्ट question क्या है? संस्कृत के लिए 2014 के साहित्य अकादमी पुरस्कार के विजेता के रूप में किसे नामित किया गया? तो संस्कृत के लिए प्रभुनाथ द्विवेदी को नामित किया गया था। तो प्रभुनाथ द्विवेदी मतलब ऑप्शन थ्री है। तो ये कब किया गया था? 2014 में। ठीक है, 2014 में किया गया था। लेकिन अगर, अगर मान लीजिए 2014 में किया गया था, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि 2019 में संस्कृत के लिए किसको साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, तो इनका नाम है पेन्ना मधुसूदन। पेन्ना मधुसूदन अगर 2019 का आता है, क्योंकि 2014 पुराना हो गया तो 2019 का आ सकता है, तो पेन्ना मधुसूदन। ठीक है, इन्होंने क्या किया था? प्रज्ञा चाक्षुषम कविता लिखी थी। अगर हिंदी का पूछा जाता है तो हिंदी का कविता संग्रह छीलते हुए अपने को ये, ये लिखा था नंद किशोर आचार्य ने, और एक इंग्लिश में मिला था इनको शशि थरूर को, एन एरा ऑफ डार्कनेस, है ना, नॉन फिक्शन लिखा था इन्होंने। तो इस तरह से 2019 के ये तीन पुरस्कार दिए हैं। वैसे तो इसमें साहित्य सम्मान जो है कुल 24 भाषाओं में प्रदान किया जाता है, तो उसमें हमने तीन बताए हुए हैं इसमें 2019 के। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। सो नेक्स्ट question क्या है? किसने ओरछा के मंदिर को, किसने ओरछा के मंदिर को, ओरछा के चतुर्भुज मंदिर का निर्माण करवाया? तो किसने करवाया? ओरछा के मंदिर का निर्माण जो है, चतुर्भुज मंदिर का निर्माण करवाया बुंदेला राजपूत ने, यानी ऑप्शन टू जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। बुंदेला राजपूत ने ओरछा के मंदिर का निर्माण करवाया था और ये मंदिर जो है चार भुजाधारी भगवान विष्णु को समर्पित था और इसका निर्माण पंद्रह सौ अट्ठावन से पंद्रह सौ तिहत्तर के बीच में राजा मधुकर ने करवाया था। मधुकर ने करवाया था। किसने करवाया था? राजा मधुकर ने करवाया था। ठीक है, तो ये डिटेल भी आपको मिल गया। अब इसके बाद में नेक्स्ट question की तरफ बढ़ते हैं। तो विंध्याचल श्रेणी में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो गुडविल चोटी जो है सबसे ऊंची चोटी है, सद्भावना शिखर भी कहते हैं इसको। तो सद्भावना शिखर यानी गुडविल चोटी जो है विंध्याचल पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची जगह है और इस चोटी की ऊंचाई समुद्र तल से दो हज़ार चार सौ सड़सठ फीट है। ठीक है, तो इस तरह से ये ऑप्शन फोर जो है इसका करेक्ट आंसर हो गया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। Who is the chief of the Indian army? भारतीय सेना के प्रमुख कौन है? तो अभी देखिए इन चारों ऑप्शन में कोई भी, ये चारों ऑप्शन में नहीं है क्योंकि ये पुराना वाला question है। तो इसमें करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? भारतीय सेना के प्रमुख का नाम बताना है। तो वर्तमान में जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं वो है general मनोज मुकुंद नरवणे। general मनोज मुकुंद नरवणे इनके हैं। और ये जो general बिपिन रावत हैं ये पहले थे, general बिपिन रावत पहले थे, लेकिन अब जो general बिपिन रावत हैं वो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं, यानी रक्षा प्रमुख हैं। अब अब क्या है वर्तमान में ये general बिपिन रावत रक्षा प्रमुख हैं, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। और जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ यानी थल सेना अध्यक्ष वो हैं General Manoj Mukund Naravane, M M Naravane. तो ये भी आप जो है इसका डिटेल समझ लें। तो वर्तमान में हमने यहाँ पे लिख भी दिया, वर्तमान में भारत के थल सेना अध्यक्ष यानी chief of army staff general Manoj Mukund Naravane हैं, ठीक है, करेंट में। नेक्स्ट question की तरफ बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट question क्या कह रहा है, वो आ, केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में मध्य प्रदेश के कितने गांव शामिल किए गए? तो इसमें मध्य प्रदेश के 60 गांव शामिल किए गए थे और इसमें ऑप्शन 4 जो है करेक्ट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो इसमें है भारत की परमाणु सक्षम मिसाइल अग्नि 5 का 2016 में कहाँ से परीक्षण किया गया था, कहाँ पे परीक्षण किया गया था? तो ये चार द्वीपों के नाम है, आइलैंड के नाम है, और इनमें से अब्दुल कलाम द्वीप पर इसका परीक्षण किया गया था। कहाँ से किया गया था? अब्दुल कलाम द्वीप पर परीक्षण किया गया था, ठीक है। तो ये इसका ऑप्शन 3 जो है करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। और इसमें एक चीज और आप नोट कर लें कि भारत ने परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम अग्नि 5 मिसाइल का ओडिशा के तट से सफल परीक्षण किया था। यह परीक्षण ओडिशा तल तट के पास डॉक्टर अब्दुल कलाम द्वीप पर किया, से किया गया था और मिसाइल की जो मारक क्षमता है वो 5000 किलोमीटर है। इस मिसाइल की जो मारक क्षमता है वो कितनी है? 5000 किलोमीटर है। और इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन 3 है, अब्दुल कलाम आइलैंड से, यानी कलाम इस द्वीप से जो है इसका परीक्षण किया गया था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो नेक्स्ट question क्या है, राष्ट्रीय प्रतीक पर निम्न में से कौन से शब्द अंकित हैं? अब राष्ट्रीय प्रतीक पर निम्न में से कौन से शब्द अंकित हैं? तो इस पर सत्यमेव जयते अंकित है, सत्यमेव जयते। तो सत्यमेव जयते यानी ऑप्शन 1 जो है इसका करेक्ट आंसर है, सत्यमेव जयते, ठीक है। नेक्स्ट question की तरफ बढ़ते हैं। विभाजन परिषद के अध्यक्ष कौन थे? तो विभाजन परिषद के जो अध्यक्ष थे वो लॉर्ड माउंटबेटन थे, लॉर्ड माउंटबेटन थे। और लॉर्ड माउंटबेटन यानी ऑप्शन इसका कौन सा हो गया, फर्स्ट वाला ऑप्शन हो गया लॉर्ड माउंटबेटन। और ये भारत के अंतिम वायसराय भी थे, तो ये भी आप याद रखें, लॉर्ड माउंटबेटन भारत के अंतिम वायसराय थे। नेक्स्ट question की तरफ बढ़ते हैं। सुशासन दिवस भारत के पूर्व प्रधानमंत्री के जन्मदिन पर आयोजित किया जाता है। तो किस प्रधानमंत्री के पूर्व मतलब जन्मदिन पर आयोजित किया जाता है? तो इसको अटल बिहारी वाजपेयी के जन्मदिन पर आयोजित किया जाता है सुशासन दिवस को, ठीक है। तो इसमें सुशासन दिवस यानी ऑप्शन 3 जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट question क्या है, इसमें देखिए दिबांग वन्य जीव अभ्यारण्य भारतीय राज्य किस राज्य में स्थित है, कौन से भारतीय राज्य में स्थित है? तो इसका जो है अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, यानी ऑप्शन 3 जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित है दिबांग वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है। तो नेक्स्ट question की तरफ बढ़ते हैं।
क्या है, उन्नीस सौ तिरासी में जिस राष्ट्रीय पार्क को टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था वह राष्ट्रीय पार्क है। तो उसका राष्ट्रीय पार्क का आ, हमें नाम बताना है। तो उस राष्ट्रीय पार्क का नाम है पेंच। क्या है? पेंच नाम है उसका। क्या है? पेंच नाम है, पेंच राष्ट्रीय पार्क। तो इसमें इसकी ये हमने डिटेल भी लिखी हुई है पेंच की कि पेंच राष्ट्रीय उद्यान भारत की एक प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान है। यह मध्य प्रदेश के सिवनी और छिंदवाड़ा जिलों में स्थित है। यह मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की सीमा पर स्थित पेंच नेशनल पार्क कोलाहल करते हुए 210 से अधिक प्रजाति के पक्षियों को पलक झपकते ही दिखने और गायब हो जाने वाले, ठीक है, और साथ साथ में चीतल, सांभर, नीलगाय, भ्रकटी ताने खड़े जंगली भैंसे और लगभग पैंसठ भागों से भरा पड़ा है, ठीक है। तो इस स्थान का नामकरण पेंच नदी के कारण हुआ। पेंच नदी यहाँ से गई हुई है, तो जो कि पेंच नेशनल पार्क के साथ साथ उत्तर से दक्षिण की ओर बहती है। कहाँ से बहती है? उत्तर से दक्षिण की ओर बहती है ये पेंच नदी। और यह पार्क मध्य प्रदेश के दक्षिणी सीमा में महाराष्ट्र के पास स्थित है। महाराष्ट्र सरकार ने उन्नीस सौ तिरासी में नेशनल पार्क इसको घोषित किया था और उन्नीस सौ बानवे में इसे आधिकारिक रूप से भारत का 19वां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था, ठीक है। तो इस तरह से ये हो गया। नेक्स्ट question की तरफ बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट question क्या है कि भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए योग्य व्यक्ति की को इस उम्र में कम, इससे कम उम्र नहीं होनी चाहिए। तो ये तो आपको पता ही होगा, पैंतीस साल की उम्र होनी चाहिए, कम से कम पैंतीस साल की उम्र होनी चाहिए, यानी ऑप्शन टू जो है इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब बढ़ते हैं तो नेक्स्ट question की तरफ। तो नेक्स्ट question, अब देखिए ये विज्ञान से रिलेटेड कुछ question है, तो विज्ञान से रिलेटेड क्वेश्चंस भी समझ लें। देखिए, पानी के शुद्धिकरण की कौन सी पद्धति कीटाणुओं को नहीं मारती है? तो पानी के शुद्धिकरण को कौन सी, देखिए उबालते हैं तो कीटाणु मर जाते हैं, ठीक है, आसमान के द्वारा भी कीटाणु नष्ट हो जाते हैं और क्लोरीनीकरण से भी कीटाणु मर जाते हैं, लेकिन छानने से कुछ नहीं होता। तो इसमें वो कह रहा नहीं मारते हैं, मतलब ऑप्शन टू, यानी छानने से कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। तो फिल्ट्रेशन इसका ऑप्शन टू जो है करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो नेक्स्ट question इसका है, वह सर्वाधिक सुविधापूर्ण दूरी जिस पर कोई व्यक्ति सामान्य आंखों से पढ़ सकता है। तो ये तो आपको पता ही होगा 25 सेंटीमीटर, यानी 25 सेंटीमीटर पे जो है आसानी से आदमी पढ़ सकता है। तो इसको ऑप्शन वन जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, 25 सेंटीमीटर से आदमी सामान्य सामान्य आंखों से पढ़ सकता है सुविधाजनक रूप से, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट question देखते हैं। तो इसमें फलों के रस में मिलाए जाने वाले खमीर में होने वाले अवायवीय श्वसन एनारोबिक रेस्पिरेशन में शर्करा किस रासायनिक पदार्थ किस रासायनिक पदार्थ में बदल जाता है? तो इसमें शर्करा जो है, जो शुगर शर्करा जो है वो एल्कोहल में बदल जाता है, एल्कोहल में बदल जाता है, यानी ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। इसका डिटेल के लिए हम ये डायग्राम समझ लें तो इससे तीनों चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी कि क्या होता है कि ग्लूकोज जो होता है C six H twelve O six, यानी छः कार्बन मॉलिक्यूल होते हैं इसमें। ये साइटोप्लाज्म में जो है पायरुवेट, पायरुवेट इसका बनता है। तो ये तीन कार्बन मॉलिक्यूल होता है और इसमें तीन तरह से इसमें क्रियाएं दिखाई गई हैं। एक तो बताई है प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, यानी ऑक्सीजन की प्रेजेंस में कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी बनती है। और लैक ऑफ ऑक्सीजन यानी ऑक्सीजन की कमी अगर होती है तो ये हमारी मसल सेल्स में होती है ये क्रिया। तो इसमें लैक्टिक एसिड बनता है और एनर्जी बनती है। तो कभी-कभी ये question भी पूछा जाता है, ठीक है, कि जोड़ों में मसल्स में दर्द क्यों होने लगता है, तो ये लैक्टिक एसिड बनता है, ठीक है। तीसरा जो है ये ईस्ट यानी खमण, तो ये एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, इसमें क्या है एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, तो इसमें क्या होता है एथेनॉल बनता है। एथेनॉल क्या है, एक एल्कोहल है। एथेनॉल क्या है, एक एल्कोहल है, तो इसीलिए हमने ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर लगाया। तो एथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी बनती है, यानी अवायवीय श्वसन यानी एनारोबिक रेस्पिरेशन में शर्करा से क्या बनता है, एल, एथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी बनती है, यानी ऑप्शन फोर जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। तो बढ़ते हैं अगले वाले question की तरफ। तो चुंबक का वह महत्वपूर्ण गुण जिनका, जिनका, जिसका उपयोग नाविकों द्वारा यात्रियों, ना, नाविकों तथा यात्रियों द्वारा प्राचीन काल से किया जाता रहा। तो इसका कौन सा गुण है ये? देखिए दिशा संबंधी गुण है। दिशा पता कर लेते थे ये नाविक और यात्री जो होते थे, माने नाविक जो जाया करते थे तो वो दिशा ज्ञान कर लेते थे इससे चुंबक के द्वारा। तो ये दिशा संबंधी गुण यानी ऑप्शन थ्री जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट question की तरफ। नेक्स्ट question क्या है, देखिए दिवाली के दौरान पटाखे इमारत के बाहर जलाए जाते हैं और उनके जलने से थोड़ी देर बाद हमें ध्वनि सुनाई देती है। ऐसा इसलिए होता है। अब देखिए पटाखे जलाए जाते हैं और थोड़ी देर बाद हमें ध्वनि सुनाई देती है, जलने के थोड़ी देर बाद, यानी इसका मतलब ये हुआ कि जलने के बाद प्रकाश दिखता है, उसके बाद ध्वनि सुनाई देती है। तो इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि जो प्रकाश है वो क्या है, ध्वनि से तेज यात्रा करता है। प्रकाश क्या है, प्रकाश की जो चाल होती है वो ध्वनि की चाल से तेज होती है, यानी इसका ऑप्शन टू जो है करेक्ट आंसर होगा। इसका ऑप्शन टू करेक्ट आंसर होगा। ध्वनि की चाल से प्रकाश की चाल बहुत तेज है, बहुत ज़्यादा है, तो प्रकाश ध्वनि से तेज यात्रा करता है। इसीलिए क्या होता है कि बिजली में भी यही होता है कि हमें बिजली की चमक पहले दिखाई देती है और आवाज़ बाद में सुनाई देती है। उसका भी कारण यही है कि प्रकाश ध्वनि से तेज यात्रा करता है। तो इसका ऑप्शन टू जो है करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। अब देखिए उसकी पहचान कीजिए जो पशुधन का भाग नहीं है। तो अब पशुधन का भाग कौन नहीं है? देखिए पशुधन में मोर जो है पशुधन का भाग नहीं है, तो इसका ऑप्शन टू जो है करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। बाकी ये सब पशुधन का भाग है, तो मोर जो है पशुधन का भाग नहीं है, ठीक है। अब चलिए बढ़ते हैं अगले वाले question की तरफ। तो इसमें क्या है, पशुओं में न पाए जाने वाले ऊतक का नाम बताइए। तो पशुओं में न पाए जाने वाले ऊतक, तो देखिए इसमें से बसी ऊतक पशुओं में पाए जाते हैं, ये नहीं पाए जाते हैं। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू ये प्लांट्स में पाए जाते हैं, पौधों में पाए जाते हैं, तो ये ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि डेंड्राइट भी उसमें होते हैं पशुओं में, और कनेक्टिव टिश्यू भी होते हैं, संयोजी ऊतक भी होते हैं, और पार्श्व तंतु होते हैं और बसी ऊतक होते हैं। तो ये तीनों तो होंगे नहीं, क्योंकि वो कह रहा है कि जो ना पाए जाने वाले, मतलब जो नहीं पाया जाता है, तो इसमें मेरिस्टेमेटिक टिश्यू यानी विभज्योतक ऊतक, विभज्योतक ऊतक यानी ऑप्शन टू जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट question की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट question है, ये हमारे सामने बहुत ही आसान question है, ये तो देखिए कॉमन सेंस का question है। आरोही क्रम में समय की सही इकाइयों का चयन कीजिए। तो आरोही क्रम में करना है तो पहले बढ़ते हुए क्रम में करना है, मतलब पहले छोटा फिर और, तो सबसे छोटी यूनिट सेकंड है, उसके बाद मिनट होती है, मिनट के बाद घंटा होता है, घंटा के बाद दिन होता है, और दिन के बाद महीना होता है, और महीना के बाद वर्ष होता है। यानी ऑप्शन थ्री जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन थ्री क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ये जो है बिल्कुल बहुत ही आसान question था। ठीक है, अब चलिए बढ़ते हैं अपन अगले वाले, हैजा किसके कारण होता है। देखिए अब हैजा किसके कारण होता है, तो हैजा जो है जीवाणुओं के कारण होता है। फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा, जीवाणु के कारण हैजा होता है। ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। जब सोडियम और क्लोरीन के साथ अभिक्रिया, जब सोडियम क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करता है तो सोडियम क्लोराइड का निर्माण होता है, और इस अभिक्रिया में क्या होता है, तो इस अभिक्रिया में ऊष्मा उत्पन्न होती है, यानी इवॉल्व होती है, हीट इवॉल्व होती है। इसमें क्या होता है, ऊष्मा विकसित होती है, यहाँ विकसित लगा है, उत्पन्न होती है या इवॉल्व होती है। क्यों कि ये सोडियम जो है मोस्ट रिएक्टिव है, बहुत रिएक्टिव है ये पोटेशियम सोडियम बहुत ज़्यादा रिएक्टिव है, इसीलिए हम इसको मिट्टी के तेल में रखते हैं ना, ताकि रिएक्शन हो। तो सोडियम क्लोरीन के साथ क्रिया करके ऊष्मा उत्पन्न करता है, यानी इवोल्व करता है, यानी इसमें ऊष्मा विकसित होती है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन थ्री जो है करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। नेक्स्ट question क्या है, देखिए ब्रायलर चिकन का भरण क्या है। अब देखिए ब्रायलर चिकन में जो इसका what is the feed, so इसका फीड क्या है, तो इसके फीड में देखिए ये सारी चीज़ें इसमें पाई जाती हैं। विटामिन से भरपूर है ये, संपूरक के साथ पर्याप्त मात्रा में वसा एवं पर्याप्त कार्बोहाइड्रेट से भरपूर प्रोटीन है। तो इसका ऑप्शन वन ही करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर होगा। Protein rich with adequate quantity of fat and sufficient carbohydrates with vitamin rich supplement है ये। ठीक है, तो ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अब इसके बाद में नेक्स्ट question की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट question में देखिए चार कक्षित हृदय यानी फोर चैम्बर्ड, चार कक्ष वाला हृदय सरीसृप में किसमें पाया जाता है, तो सरीसृप में मगरमच्छ में चार कोशीय हृदय पाया जाता है। ठीक है, वैसे इंसान में चार कोशीय हृदय होता है, लेकिन इसमें सरीसृप यानी रेप्टाइल्स में भी क्रोकोडाइल एक एक्सेप्शन है। क्रोकोडाइल में क्या होता है कि चार कक्षीय हृदय यानी फोर चैम्बर्ड हार्ट पाया जाता है। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन इसका फोर जो है करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, बढ़ते हैं और नेक्स्ट question की तरफ। ठीक है, तो इसमें देखिए, इसमें क्या है, हृदय धमनियां तथा सिराएं एक साथ कार्य करते हैं, इस संगठन किस किस स्तर के उदाहरण हैं? तो ये संगठन किस स्तर के उदाहरण है? देखिए, जब हृदय भी है, धमनियां भी हैं, धमनियां हैं, ये थोड़ा सा गलत लिख गया है, धमनियां है ना, तो धमनियां तथा सिराएं एक साथ कार्य करते हैं, तो इस तरह की एक प्रणाली बन जाएगी, ये सिस्टम बन जाएगा। तो इसको क्या कह सकते हैं हम? ऑर्गन सिस्टम कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं इसको? ऑर्गन सिस्टम कह सकते हैं। तो इसका ऑप्शन टू जो है करेक्ट आंसर होना चाहिए, ठीक है। तो इसका ऑर्गन सिस्टम यानी अंग प्रणाली इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इस सवाल की तरफ। देखिए, एड्स आपको पता होगा, ये तो काफ़ी चर्चित बीमारी है, ए I D S. तो एड्स जो है के द्वारा संचालित नहीं हो सकता। तो एड्स देखो, लैंगिक संपर्क से एड्स होता है और स्तन्य आहार से भी होता है, रक्त से भी होता है, ट्रांसफ्यूजन, ब्लड ट्रांसफ्यूजन करते हैं तो उससे भी होता है। इसका मतलब गले लगने से नहीं होता। तो ऑप्शन टू जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। और इसमें आप एड्स और एच I we के फुल फॉर्म भी कभी-कभी पूछे जाते हैं, तो इसका तो ऑप्शन टू करेक्ट आंसर हो गया, गले लगने से। और इसमें अगर आपसे पूछा जाए कि एच I we का फुल फॉर्म बताइए या एड्स का फुल फॉर्म बताइए, तो ये भी आपको पता होगा, लेकिन फिर भी नोट कर लें। एच I we यानी ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस और एड्स का मतलब है एक्वायर्ड इम्यून डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है। तो ये भी आप याद कर लें अच्छे से, कभी-कभी ये भी पूछा जाता है। तो इसके बाद में नेक्स्ट question, सूक्ष्म जीव जो शर्करा की अल्कोहल में परिवर्तन में खमीर यानी ईस्ट कर्म की तरह कार्य करता है। तो अब इसमें क्या है, देखिए खमीर कर्म की तरह काम करता है, तो ये तो ईस्ट ही आएगा इसका, है ना। वो कह ही रहा है कि the micro organism that acts the fermenting, fermenting agent in conversion of sugar into alcohol. तो शुगर को एल्कोहल में कन्वर्ट करने के लिए अभी हमने जो डायग्राम बनाया बताया था आपको एनारोबिक रेस्पिरेशन का, तो उसमें खमीर ईस्ट का रोल बताया था, तो इसमें ईस्ट यानी ऑप्शन थ्री होगा, ठीक है। इसमें पिछले वाले question में आप चाहें तो इसको पॉज करके बैक में जाके देख सकते हैं, हमने तीनों का डिटेल बताया था कि एनारोबिक रेस्पिरेशन में ये ईस्ट का कैसे एल्कोहल बनाता है। तो ये सब यही इसमें पूछा गया घुमा फिरा के कि the micro organism that acts as a fermenting agent in conversion of sugar into alcohol, उसमें एथेनॉल बनता है, तो ये ईस्ट के द्वारा होता है। तो इसमें ऑप्शन थ्री हो जाएगा। इसमें पूरे question कंप्लीट हो गए हैं, ठीक है। ये 35 question आई थिंक हैं। तो मुझे आशा ही नहीं बल्कि पूरा विश्वास है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी, ये क्लास भी आपको बहुत पसंद आई होगी। तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। Please like, subscribe and share. Thank you, thank you very much.